हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA. CTET special classes में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए CHILD DEVELOPMENT की CHAPTER WISE classes का LESSON 12 लेकर आया हूँ। आज हम लोग इस चैप्टर की व्याख्या देखेंगे, पूरी विस्तृत जानकारी देखेंगे कि इस चैप्टर में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ें एक एक करके पढ़ेंगे। फिर इसके बाद आपको इसका PRACTICE SET कल मिलेगा। तो ये है प्रश्नों का निर्माण व उपलब्धियों का मूल्यांकन, ये आपके इस 12 नंबर चैप्टर का नाम है, Formation Of Questions and Evaluation Of Achievements. Important chapter है, इससे आपके ग्रेड पर आधारित एक दो नंबर के क्वेश्चन जरूर मिलते हैं। दो और दोस्तों, अगर आपने मेरी पिछली LESSON 11 तक की क्लासेस ना देखी हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में CTET 2018 नाम से प्लेलिस्ट में जाके सभी वीडियोस देख सकते हैं एक एक करके, वहां आपको सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। अब देखते हैं पहले टॉपिक से। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe ना किया तो यहाँ लगे रेड कलर के बटन को प्रेस कर दें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो सबसे पहला पॉइंट है उपलब्धियों का मूल्यांकन। उपलब्धियों का मूल्यांकन किस मूल्यांकन के आधार पर करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो छात्रों की उपलब्धियों का मूल्यांकन सतत व व्यापक रूप से होते रहना चाहिए, यानी कि सतत व व्यापक रूप से जो मूल्यांकन किया जाता है वो सबसे अच्छा मूल्यांकन माना जाता है। तो यही बताया गया कि सतत व व्यापक रूप से छात्रों की उपलब्धियों का मूल्यांकन होते रहना चाहिए। इसके लिए कई विधियों का प्रयोग किया जाता है, परंतु ग्रेडिंग विधि को बेहतर माना जाता है। तो ग्रेडिंग विधि किसके लिए होती है? ये उपलब्धियों के मूल्यांकन के लिए होती है और इसे सबसे बेहतर, सबसे बेस्ट इसी विधि को माना जाता है उपलब्धियों के मूल्यांकन के लिए। सामान्यतः ग्रेडिंग पद्धति में विद्यार्थियों की उपलब्धियों को दर्शाने के लिए 5 बिंदुओं का प्रयोग किया जाता है। तो ग्रेडिंग सिस्टम में क्या होता है, इसमें आपको ग्रेड दे दिए जाते हैं पूरे एक, पूरी एक क्राइटेरिया के आधार पर उन दोनों के बीच के आपको सीधे ग्रेड दे दिया जाता है और इसी के आधार पर मूल्यांकन किया जाता है। इसके मुख्यतः 5 बिंदु होते हैं। ये देखिए इस स्लाइड में हम लोग पूरा इसका चार्ट देखेंगे कि कौन-कौन से ग्रेड होते हैं। तो ये आपका, इससे आपका 1 से 2 नंबर के क्वेश्चन जरूर बनते हैं। कई बार सीटेट में पूछा जा चुका है आपका कि 90 से 100 वाले किस ग्रेड में आते हैं, 56 से 74 वाले किस ग्रेड में आते हैं, या ऐसे पूछ देते हैं कि बी ग्रेड वालों का अंक प्रतिशत कितना होता है। तो एक एक करके सभी देख लेते हैं। सबसे जो अच्छा होता है वो होता है A plus grade. A plus, ये इसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यानी कि सर्वोत्कृष्ट माना जाता है। ये 90% से 100% के बीच का ग्रेड होता है। अब दूसरा आया है ए ग्रेड। ए ग्रेड क्या है? ये उत्कृष्ट यानी कि एक्सीलेंट होता है। ये 75 से 89% के बीच का होता है एक्सीलेंट ए ग्रेड। इसके बाद आता है बी ग्रेड। बी ग्रेड होता है वेरी गुड, बहुत अच्छा, मतलब कि उत्कृष्ट से नीचे लेकिन बहुत अच्छा। ये आता है 56% से 74% के बीच में। अब अगला है सी ग्रेड। सी ग्रेड जो है ये आता है अच्छा यानी कि गुड। सी ग्रेड का परसेंटेज जो होता है वो 35% से 55% होता है सी ग्रेड यानी कि गुड। अब अगला है डी ग्रेड यानी कि औसत एवरेज। ये मुख्यतः फेल वाले ही माने जाते हैं, जो कि होते हैं 35% से कम वाले, ये डी ग्रेड में आते हैं।
ये इन्हीं ग्रेडों के आधार पर छात्रों का मूल्यांकन किया जाता है। इन्हें जो रिजल्ट में दिया जाता है इन्हें ये ग्रेड लिखकर दिए जाते हैं, A plus, A B C D. तो इन ग्रेड्स को आप लोग नोट कर लीजिए, तैयार कर लीजिए अच्छे से, इससे आपका एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। अब अगला है रचनात्मक मूल्यांकन। रचनात्मक मूल्यांकन क्या होता है? इसके माध्यम से छात्रों का फीडबैक उपलब्ध कराया जाता है जो छात्रों की त्रुटियों को समझकर उन्हें दूर करने में सहायता करता है। क्या किया जाता है इसके माध्यम से? फीडबैक छात्रों का लिया जाता है, यानी कि वो किस तरह से उनकी पढ़ाई चल रही है, क्या उन्हें समझ में आ रहा है या नहीं, तो छात्रों का फीडबैक लेकर उनकी जो त्रुटियां हो रही हैं उन्हें समझकर और दूर किया जाता है कि उन्हें क्या-क्या समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। अब ये सैडलर एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं, इन्होंने अपने अनुसार इसकी परिभाषा दी। इन्होंने बताया कि रचनात्मक मूल्यांकन में फीडबैक और स्वमूल्यांकन दोनों शामिल होते हैं, यानी कि रचनात्मक मूल्यांकन जो होता है इसमें फीडबैक भी होता है और स्वमूल्यांकन भी होता है, यानी कि सेल्फ इवेल्युएशन। अगला पॉइंट है रचनात्मक मूल्यांकन को रूपात्मक आकलन भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा जा चुका कि रूपात्मक आकलन किससे संबंधित है, तो ये रचनात्मक मूल्यांकन से ही संबंधित है, इसी को कहा जाता है रूपात्मक आकलन। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला है रचनात्मक मूल्यांकन ग्रेडिंग चार्ट। ये भी इंपॉर्टेंट चार्ट है, इसमें भी अलग तरीके से थोड़े ग्रेड, इसमें आपको ग्रेड पॉइंट दिए रहते हैं परसेंटेज के स्थान पर, या फिर ग्रेड दिया रहेगा, या इसे C G P A S G P A होता है उसी हिसाब से इसमें ग्रेड दिया रहता है, और ये इनका अंक प्रतिशत होता है। इसमें ग्रेडों को ए वन ए टू इस तरह से मतलब छोटे छोटे भागों में बांटा गया है। उसमें जो आपको पीछे ग्रेड पढ़ाए थे उसमें पूरे एक क्राइटेरिया को, बहुत ही ब्रॉड क्राइटेरिया को इस केवल एक ग्रेड में दे दिया था, और इसमें टेन टेन के गैप से सभी को अलग-अलग ग्रेड में बांटा गया है, तो ये ज़्यादा स्पष्ट हो जाता है। तो देख लेते हैं पहले सबसे ऊपर क्या 91 से 100 वाले जो आते हैं ये ए वन ग्रेड में आते हैं। तो ये 91 से 100 वाले जो आते हैं ये ए वन ग्रेड में आते हैं, और इनका ग्रेड पॉइंट होता है 10.0। इनके जो सी जी पी ए कहा जाएगा इसे, ये 10.0 होता है। दूसरा 81 से 90 वाले ये आते हैं ए टू में, और इनका ग्रेड पॉइंट होता है 9.0। तीसरे हैं 71 से 80 वाले, ये आते हैं बी वन, और बी वन इनका एट है, eight point zero grade point है। अगले हैं 61 से 70, इनका बी टू है ग्रे, ग्रेड, और ये आते हैं ग्रेड पॉइंट 7.0 वाले में। अगला है 51 से 60, ये है सी वन ग्रेड, और ये सी वन ग्रेड वाले आते हैं six point zero C G P A में, ग्रेड पॉइंट में। अगला है 41 से 50, ये आते हैं सी टू में, और इनका ग्रेड पॉइंट 5.0 है। अगला है 33 से 40 वाले, ये आते हैं डी ग्रेड में, और इनका ग्रेड पॉइंट होता है 4.0। अब ये ई वन ई टू ये दोनों होते हैं फेल वाले, तो ये 21 से 32 वाले ये ई वन ग्रेड में आते हैं, ये आपके फेल होते हैं। और 0 से 20 वाले ये ई टू मतलब सबसे लोएस्ट लेवल वाले आते हैं, ये भी फेल होते हैं। मतलब 32 थर्टी थ्री से नीचे वाले दोनों फेल होते हैं और ये आपके बाकी A one, A two, B one, B two, C one, C two और डी, अंत में ये डी वाला सिर्फ सिंगल है, यहाँ तक आपके पास माने जाते हैं और ये नीचे वाले फेल होते हैं। इनके ग्रेड पॉइंट भी याद कर लीजिए, ये भी पूछ दिए जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ये चार्ट भी। तो ये, ये वाला चार्ट भी आप लोग याद कर लीजिए, नोट करते चलिए, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं अगला टॉपिक जो है इसका, ये है प्रश्नों का निर्माण। प्रश्नों का निर्माण शिक्षार्थियों का मूल्यांकन उससे प्रश्न पूछकर या उसके सामने समस्याएं रखकर किया जा सकता है। शिक्षार्थियों का मूल्यांकन कैसे किया जाता है? या तो उससे प्रश्न पूछेंगे, कोई क्वेश्चन पुटअप करेंगे, या फिर उसके सामने समस्याएं रख देंगे। दिए गए उत्तरों के संबंध में प्रश्न बनाने की क्षमता भी शिक्षण का उचित परीक्षण है। यानी कि जो हमने जैसे बता दिया छात्र को, शिक्षार्थी को कि ये चीज़ आपको पढ़ा दी, मैं कोई टॉपिक जैसे पढ़ा दिया गया उसके क्वेश्चन हो गए, अब जो उन आंसर से वो क्वेश्चन बना रहा है ये भी एक तरीके का परीक्षण होता है। अगला है अच्छे प्रश्नों की विशेषता। अच्छे प्रश्नों की क्या विशेषता होती है? आप खुद ये मत पढ़िए, पहले आप खुद सोचिए कि क्या विशेषता हो सकती है अच्छे प्रश्नों की। अच्छे प्रश्न कैसे होने चाहिए? ये एक तो उनकी भाषा अच्छी होनी चाहिए कि पूरी भाषा समझ में आ जाए, चाहे वो कम आईक्यू वाले हों या ज़्यादा आईक्यू वाले, सभी को भाषा समझ में आ जानी चाहिए, सबसे बड़ी बात। दूसरा, स्पष्ट होना चाहिए और दुविधा रहित होना चाहिए। जो उसकी प्रश्न की भाषा होनी चाहिए वो स्पष्ट, अच्छी और दुविधा रहित होनी चाहिए। अब अगला पॉइंट है विषय वस्तु प्रश्न उसी क्षेत्र से संबंधित होना चाहिए, यानी कि प्रश्न जो है उसी विषय वस्तु से संबंधित होना चाहिए जो पढ़ाया जा रहा है। जैसे मैं आपका एक एक लेसन कंप्लीट करवाता हूँ, उसी लेसन से संबंधित जो PRACTICE SET होता है उसी के आधार पर उसी विषय वस्तु के सभी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो दे देता हूँ। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि ये अच्छे प्रश्न की विशेषता है कि विषय वस्तु से संबंधित हो जो चीज़ पढ़ाई जा रही है। अगला है उद्देश्यों पर आधारित होना चाहिए प्रश्न। प्रश्न का कुछ उद्देश्य होना चाहिए जो छात्र के जीवन से रिलेटेड हो या उसका कुछ उद्देश्य हो जो छात्र समझ सके, तो ये उद्देश्य आधारित प्रश्न होने चाहिए। अगला है कठिनाई का स्तर। कठिनाई का स्तर इस प्रकार का बनाना चाहिए कि जो सबसे लोएस्ट आईक्यू वाला है वो भी उस क्वेश्चन को कर सके, तो कठिनाई का स्तर मीडियम होना चाहिए और सभी को समझ में आए इस प्रकार का स्तर होना चाहिए। अगला है विषय क्षेत्र। विषय क्षेत्र से संबंधित क्वेश्चन ही पूछे जाने चाहिए, ये नहीं कि किसी दूसरे विषय की पढ़ाई हो रही है क्वेश्चन दूसरे विषय के पूछ दिए जाएं, तो आपके विषय क्षेत्र से ही संबंधित क्वेश्चन पूछे जाने चाहिए। ये आपकी अच्छे प्रश्नों की विशेषताएं होती हैं। अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर। अगला है पूरक प्रश्न के प्रकार। तो दोस्तों पूरक प्रश्न होते हैं, इनके प्रकार होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं पूरक प्रश्न: निबंधात्मक प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। जब आप हाई स्कूल इंटर का एग्जाम देते हैं या इसके बाद ग्रेजुएशन करते हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि इसी प्रकार के पूरक प्रश्न आते हैं। निबंधात्मक प्रश्न दो से तीन आते हैं। इसके अलावा लगभग पाँच से दस प्रश्न जो होते हैं ये अतुल लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं और लगभग दस प्रश्न जो आपके होते हैं वो अति लघु उत्तरीय होते हैं। पहले छोटे से देख लेते हैं। अति लघु उत्तरीय प्रश्न में क्या होता है, आप लोग एक से दो लाइन के आंसर लिखते होंगे, यानी कि छोटा सिर्फ आपको जो चीज़ पूछी गई है उस चीज़ को बता देना है और मुश्किल से आपकी एक या दो लाइन का आंसर हो जाता है। इसके बाद आते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न पर। लघु उत्तरी और इसमें अति लघु में होता है जो पॉइंट टू पॉइंट क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि सीधे पॉइंट उसका आंसर भी एक लाइन में ही आएगा, ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। अब दूसरा है लघु उत्तरीय प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न में आप लोग क्या करते हैं, लगभग चार से पाँच लाइन भरते हैं कि जैसे कोई परिभाषा पूछ दी गई, उसके उदाहरण दे दिए गए, इसके अलावा किसी चीज़ के बारे में पूछ दिया गया, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न जो होता है इसमें आपके लगभग पाँच से छः लाइन का आंसर होता है। ये मानसिक क्षमता को चेक करने के लिए, जो आपके याद करने की क्षमता है उसे चेक करने के लिए इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला है निबंधात्मक प्रश्न। निबंधात्मक प्रश्न किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, इसमें आपको काफ़ी बड़ी थ्योरी लिखनी पड़ती है, उसके बारे में उसके बारे में एक एक चीज़ बतानी पड़ती है पॉइंट टू पॉइंट। इसका मेन उद्देश्य क्या होता है कि आपको सभी चीज़ पॉइंट टू पॉइंट आती हो और ये चेक करना कि आपने अपनी सृजनात्मक क्षमता से लिखा है या फिर रट के लिखा है। अब दोस्तों आज का अंतिम टॉपिक है वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्नों के विभिन्न रूप। दोस्तों इसके पहले आपको मैं बता दूं कि CTET 2018 नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। काफ़ी लोग व्हाट्सएप पर पूछ रहे हैं कि कैसे सभी चैप्टर देखूं, तो दोस्तों CTET 2018 नाम की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगी। वहां पे जाके आप लोग मेरी सभी वीडियोस देख सकते हैं। जितनी मैंने सीटेट रिलेटेड अभी एक से डेढ़ मंथ के बीच में वीडियो बनाई है वो सभी वीडियोज़ आपको उसमें मिल जाएंगी और पूरी हंड्रेड परसेंट सीटेट के लिए इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं। इनको अच्छे से आप लोग तैयार कर लेंगे तो आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे। 120 अंक से ऊपर की मैं तैयारी करवा रहा हूं आप लोगों की। और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहा करें। अगर आपको कोई समस्या हो तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पर या फिर मेरे फेसबुक ग्रुप पर भी जुड़कर मुझसे पूछ सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी आप लोग अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, जहां आपको समस्या हो वो चीज़ें आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। अब अंतिम टॉपिक है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के विभिन्न रूप कौन-कौन से होते हैं। वैकल्पिक उत्तर वाले प्रश्न, मिलान के प्रश्न या बहुविकल्पी प्रश्न। तो वैकल्पिक उत्तर वाले प्रश्न कैसे कैसे होते हैं, जो सही गलत वाले प्रश्न आते हैं या खाली स्थान वाले प्रश्न आते हैं, वो इसके अंतर्गत आते हैं वैकल्पिक उत्तर वाले प्रश्न। दूसरा आपका है मिलान के प्रश्न। मिलान के प्रश्न में आपके दो या तीन कॉलम दे दिए जाते हैं। अब इसमें आपको मिलाना होता है कि कौन किससे संबंधित है, किसका किससे सही रूप बन रहा है, कहीं मिलान हो रहा है, तो ये आपके आ जाते हैं मिलान वाले प्रश्न। अब अगला है बहुविकल्पी प्रश्न, जिसका जिस तरीके से आपके लगभग सभी एग्जाम्स होते हैं, सीटेट का एग्ज़ाम होने वाला है और यूपी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है, ये आपके बहुविकल्पी यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आते हैं इसमें। और ये क्वेश्चन इसमें आपको चार ऑप्शन, मोस्टली चार ऑप्शन दिए रहते हैं, उनमें कोई एक ऑप्शन आपका सही होता है। ये बहुविकल्पी प्रश्न कहलाते हैं। इनमें आपको कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन दिए जाते हैं ताकि आपकी क्षमता चेक की जा सके, आपको कितना आता है, कितनी जल्दी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका मैंने लेसन ट्वेल्व कंप्लीट करवा दिया है। जल्दी आपको लेसन थर्टीन की भी वीडियो मिलेगी और यदि आपको किसी अन्य टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी जल्दी मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि सभी लोगों के पास CHAPTER WISE PREPARATION के वीडियोस पहुंच जाएं। हमारे चैनल को Subscribe कर लें, देखते रहिए हमारा चैनल SAFALTA MANTRA। Thank you दोस्तों।